सर, मेरे ऐसे यंग ग्रेजुएट जो लॉ स्टूडेंट्स हैं, चलिए मैं तो थोड़ा सा उससे आगे आ गया <laughs> एक दो साल की प्रैक्टिस से, बट जब हम भी ग्रेजुएट हो रहे थे तो सबसे एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो माइंड में था और जिसकी क्लैरिटी आज तक नहीं मिली, फील्ड में आपके साथ काम करके कुछ क्लैरिटी हमें आ गई, but at that point in time ना टीचर्स ने सही गाइड किया ना किसी सीनियर ने हमें सही गाइड किया। Should we go for LLM और Bar at Law, और should we go at all और नॉट? तो ये क्वेश्चन जो है मैं आज आपके सामने रखना चाहता हूँ कि इस पे ना आप क्लियर कट बता दें ताकि स्टूडेंट्स डिसाइड कर लें कि अम्मी अब्बू के पैसे लगवाने हैं या नहीं लगवाने।
अच्छा, बहुत सारे ना आप जब अपनी वीडियोस वगैरह को देखते हो तो ये सवाल अक्सर पूछा जाता है और बहुत सारी क्वेरीज भी आती हैं इस बारे में। सबसे पहले ये ज़रूरी है इस चीज़ को समझना कि दोनों डिग्रीज में फ़र्क क्या है। LLM is purely an academic degree. It has nothing to do what your practice is all about. Because ना आपको Art of advocacy बताया जाएगा, ना आपको क्रिटिकल थिंकिंग, आपको एक सेट पैटर्न के ऊपर डाल दिया जाता है, मॉड्यूल्स होते हैं सो ऑन सो फोर्थ। खैर उसमें डिटेल में बात करते हैं। And the other one is Bar at Law, specially since we are in Pakistan. तो यानी ये pakistan देख लें आप, इंडिया देख लें, श्रीलंका देख लें, बांग्लादेश देख लें, आप लोग अपनी रिस्पेक्टिव बार काउंसिल के अप्रूवल से उनके जो करिकुलम अप्रूव होता है उसके उससे आप अपने LLB degree program, bachelors program आप अपना करते हैं। Bar at Law करने के लिए सबसे पहले तो जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आपकी एक्सटर्नल डिग्री हो, यानी आपने यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन से अपना एलएलबी प्रोग्राम किया हो तो उसके बाद आपको लॉयरिंग स्किल्स जो हैं वो आपको बताई जाती हैं, सिखाई जाती हैं, training करवाई जाती हैं, so on and so forth. Pakistan से जब आप जाते हैं तो ये एक बहुत मैटर ऑफ कंफ्यूजन रहता है यंगस्टर्स के दरमियान कि हम LLM करें या Bar at Law करें। मेरा अपना ज़ाती ये मानना है कि हायर एजुकेशन के लिए जाना चाहिए। बहुत सारे लोग इससे डिसएग्री भी करेंगे, लेकिन मेरा ज़ाती ये मानना इस वजह से है कि जब आप इंटरनेशनल एरेना में कम्पीट करते हैं तो आपकी बहुत सारी स्किल्स जो हैं वो ज़्यादा बेहतर तरीके से रिफाइंड होती हैं एज़ कंपैरिजन टू जो आप लोकली उसको करते हैं। क्योंकि प्रिजम्पशन यही होती है कि आपने लॉ की डिग्री की है, चलो आप पैसे कमाने लग जाएंगे। बट मेरा अपना ये मानना ये है कि अगर शुरू के पाँच छः साल आपके पास फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं है तो ये प्रोफेशन बहुत टफ है उन लोगों के लिए, और क्योंकि आपको it's very difficult. I still remember कि बड़ी एक दो टॉप लॉ फर्म्स थी जिसमें मैंने थोड़ी थोड़ी देर के लिए काम किया और कभी हमें पाँच हज़ार मिलते थे, कभी छः हज़ार मिलते थे, कभी नहीं भी मिलते थे। तो वो फ्यूलिंग, आना जाना और वो सब कुछ अपनी पॉकेट से ही करना पड़ता था। It paid a lot और but at the same time के करना चाहिए कि नहीं चाहिए। जब आप एक इंटरनेशनल एक्सपीरियंस लेते हैं तो वहाँ पे मल्टी कल्चरल, मल्टी नेशनैलिटी के लोग होते हैं। कोई अमेरिका से होता है, कोई यूरोप से होता है, कोई ऑस्ट्रेलिया से होता है, कोई इंडिया से होता है, कोई pakistan से होता है। तो उसके अंदर आपकी नेटवर्किंग बहुत अच्छी होती है, आपकी स्किल सेट जो है वो ज़्यादातर रिफाइंड होता है। But again back to the square one कि LLM के लिए जाया जाए या Bar at Law के लिए जाए। LLM first we take up with the LLM thing. हमारे लिए चूंकि हम pakistan, इंडिया, बांग्लादेश, श्रीलंका से अपने लोकल लॉ करते हैं तो आपको मास्टर्स प्रोग्राम के लिए बहुत आसानी से अच्छी यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन मिल जाता है। और जब मैं अच्छी यूनिवर्सिटी की बात करता हूँ तो बहुत सारे लोग pakistan के लॉ स्कूल्स के, इंडिया के लॉ स्कूल्स की, बांग्लादेश के लॉ स्कूल्स की बातें करते हैं कि इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं है। आपको बहुत सारी ऐसी यूनिवर्सिटीज़ यूके में भी मिलेंगी जिनको क्वाकरी यूनिवर्सिटीज़ या वो आप जिसे कहते हैं ना कि घरों के अंदर बनी हुई हैं, उनकी डिग्रियां भी मिल जाती हैं। So choosing a good university is the first important thing. और जितनी अच्छी यूनिवर्सिटी को आप चूज़ करेंगे उतना ही उनका रिक्वायरमेंट क्राइटेरिया भी टफ हो जाता। सो एक अच्छी यूनिवर्सिटी को चूज़ करने का मकसद ये है कि you will be thinking about somewhere in London और मैनचेस्टर, यूके की अगर बात करूं, कार्डिफ, उसके बाद अगर आप, आप जाएं तो आपके पास एडनबरा आ जाता है, एबरडीन आ जाता है। ये बहुत अच्छी यूनिवर्सिटी, वॉरिक बहुत अच्छी यूनिवर्सिटीज़ है। और इसका आसान तरीका ये कि when you are applying for the LLM program तो you should be focusing on the Russell Group universities. Russell Group universities जिस तरह अमेरिका के अंदर आइवरी लीग यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसी तरह इंग्लैंड के अंदर रसल ग्रुप यूनिवर्सिटीज़ हैं, यानी टॉप टीयर यूनिवर्सिटीज़ हैं। वो तमाम यूनिवर्सिटीज़ जिनकी रैंकिंग अच्छी है, जिनके डिपार्टमेंट्स अच्छे हैं, जिनके प्रोफेसर्स बहुत अच्छे हैं, तो आपको रसल ग्रुप यूनिवर्सिटी के लिए टारगेट करना चाहिए। सो, वहाँ पे एडमिशन लेके आप अपने मॉड्यूल्स चूज़ करते हैं, कुछ एग्ज़ाम बेस्ड होते हैं, कुछ असाइनमेंट बेस्ड होते हैं। The most fundamental thing here is when choosing a university or your LLM program, तो financials are very important, very important. मेरा अपना यानी I don't mind कि अगर आपके पास एक लिमिटेड रिसोर्सेज हैं और आप उधर पार्ट टाइम जॉब करके अपनी डिग्री को भी सपोर्ट करते हैं और साथ साथ अपना पढ़ते भी हैं, that is a more bigger achievement in comparison to those जिन्होंने फुल फी पे कर दी, पूरे साल की अकोमोडेशन पे कर दी और उसके बाद they just have to study. I mean if you can afford it there is no problem in that.
For me, I when I went for my LLM, I couldn't afford it, तो I had to do jobs. मैंने मैकडॉनल्ड्स में भी जॉब की और साथ साथ अपनी पढ़ाई भी की। लेकिन यहाँ पे ना कुछ लोग यानी एक कंफ्यूजन आ जाती है उन लोगों के लिए जो LLM के लिए जाते हैं। यानी एक कैटेगरी उन लोगों की भी मौजूद है जो कि क्वाकरी किस्म की यूनिवर्सिटीज़ या अंडरग्राउंड यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले ले लिए, इंग्लैंड पहुँच गए और उसके बाद आपने और जॉब्स करनी शुरू कर दी, पैसे कमाने शुरू कर दिए और आपकी डिग्री गई साइड पे और you are all for you know earning the money and you are trying to seep in और streaming yourself for the nationality and stuff like that. वही कैटेगरी डिफरेंट है, so I'll not I'll not be focusing on that. So अगर अगर आपने LLM करना हो तो मेरी अपनी ज़ाती एवेल्यूएशन ये है आजकल के हिसाब से you must be having around forty to fifty thousand pounds का बजट आपका होना चाहिए, तो then you can go for your LLM. किसी भी अच्छी यूनिवर्सिटी से आप कर सकते हैं। और अगर मेरे से पूछा जाए, since I have also done my LLM, तो मुझसे अगर आज पूछा जाता कि अगर आप LLM करना चाहते हैं और LLM ही आपने करना है तो I would have not gone to UK. So मैं अमेरिका जाता क्योंकि the market is bigger, the exposure is bigger, और वहाँ पे जो कहने को तो आपके ब्रिटिश सारी की सारी लेजिस्लेशंस जो है इनकॉर्पोरेट हुई हुई हैं, बट जो मैकेनिक्स और डायनामिक्स आपके कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर के आपके अमेरिकन्स के साथ आप कोरिलेट कर सकते हैं, that is the more important one. So इस वजह से I would have gone to, if I have to choose now, तो I would go to US. So LLM is one thing, और दूसरा उसके बाद बार एट लॉ आ जाता है, तो उसके लिए ज़रूरी है सिंस आप लोग pakistan से जा रहे हैं तो आपकी जो डिग्री है that is not at par with the British legal system. So आपको GDL करना पड़ता है which is called graduate diploma of law, और उसके बाद फिर आप BSB को अप्लाई करते हैं, बार स्टैंडर्ड बोर्ड को, एंड उसके बाद फिर आप वो अपनी इंस की मेंबरशिप लेके और आपकी ट्रेनिंग्स वगैरह होती हैं, वो तमाम की तमाम ट्रेनिंग्स लॉयरिंग स्किल्स के ऊपर होती हैं। बट और वंस you are done, अपनी प्रिविलेज वगैरह करके वंस यू आर डन, तो उसके बाद फिर आप वहाँ प्रैक्टिस करना चाहें अगर आपको कोई चेम्बर लेना चाहे, वरना आप वापस आके एक एडेड एडवांटेज ये होता है कि आपके नाम के साथ बैरिस्टर लग जाता है, जो कि एक LLM के अंदर आपको वो एडवांटेज नहीं मिलता। बट अगर आपने स्किल सेट को पॉलिश करना है, लॉयरिंग को सीखना है, तो उसके लिए तो आपको टारगेट बार को ही करना चाहिए। अगर एक लोकल LLB आपने किया हुआ है तो उसके कंपैरिजन में जब आप कॉस्ट वैल्यूएशन करते हैं तो बार एट लॉ की जो कॉस्ट है वो ऑलमोस्ट डबल हो जाती है in comparison to LLM, जिसकी वजह से majority of the people, majority of the students, majority of the lawyers prefer to go for LLM, क्योंकि वो कॉस्ट इफेक्टिव है और एक इंटरनेशनल एक्सपोजर भी आपको मिल जाता है। और एक और बहुत बड़ा एडवांटेज है, आफ्टर द सुप्रीम court से जजमेंट, तो बहुत सारे लॉ स्कूल्स जो हैं अब वो अगर आप खाली LLB हैं तो दे वोंट ऑफर यू कि आप वहाँ पे आके पढ़ाएं। तो LLM has become you know the the sine qua non for teaching as well. और बहुत सारी पोजीशंस ऐसी होती हैं जो डिपार्टमेंट्स के अंदर जॉब्स वगैरह आती हैं। अगर if you are LLM और bar at law, you are given preference as compare to the other ones. But if you don't have the money, if you don't have the financials, और even if you have it but you are not willing to go for it, तो then you what you can do is कि वो पैसे आप अपनी फर्म वगैरह के ऊपर इस्टेब्लिश करने पे, डेवलप करने पे लगा सकते हैं और आपकी at the end of the day skill set ही होनी है। और बहुत सारे अच्छे lawyers भी यहाँ अवेलेबल हैं, they can train you very well in that regard. So आप बहुत बहुत सारे बार एट लॉ, बहुत सारे LLM जो lawyers हैं उनसे अच्छे lawyers लोकल LLB किया हुआ है, but they are as good as any other lawyer.
Sir ये बताइएगा कि अमूमन जो लॉ स्टूडेंट्स हैं वो जिन्होंने प्रैक्टिस में आना होता है या जो प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो इन दोनों ऑप्शन में से ऑप्ट इसलिए करना चाहते हैं to become a better lawyers in the court of law. आपने बताया कि बार एट लॉ में तो चले हमें चीज़ें सीखने को मिलते हैं, इज़ इट वर्थ इट कि आप इतना पैसा लगा के ये सीखें कि आपने court में प्रेजेंटेशन किस तरह करनी है? क्या वाकई में इससे वकालत में कोई असर पड़ेगा?
Let me phrase the answer to this question. देखो, एक चीज़ तो ये है कि इल्म एक ऐसी चीज़ है कि आपके पास अगर हो और जितना ज़्यादा हो उतना ही कम होता है। वन फैक्ट रिमेन्स देयर कि आप जब बाहर जाते हैं, इंटरनेशनल अरेना में कम्पीट करते हैं, इंटरनेशनल लोगों के साथ सीखते हैं, बशर्ते कि आप सीखते हैं, तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलता है। At the end of the day अगर आप सीख लेते हैं लेकिन उसको प्रैक्टिस नहीं करते तो उसका कोई फ़ायदा नहीं है। आई मीन, मैं ये कहता हूँ कि मैं मैं अभी आपके सामने कई दफ़ा मैंने आर्ग्यूमेंट दिया कि विजुअल लर्निंग का दौर, कहने को तो मैं वीडियोस भी रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, लोग उसको सुनते भी हैं, अप्रिशिएट भी करते हैं। ऐसे नॉलेज का क्या फ़ायदा कि सिर्फ आपने सुन लिया, समझ लिया, लेकिन उसको प्रैक्टिस नहीं किया। प्रैक्टिस जो है ना, प्रैक्टिस वो बहुत फंडामेंटल एलिमेंट है। आप वकालत उस वक्त तक नहीं सीख सकते जब तक कि आप काम करते नहीं हैं। वो एक बड़ा फेमस कोटेशन है जी कि काम आता हो ना तो काम आ ही जाता है। सो इस वजह से काम का आना और काम का करना ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। सो आप जो कुछ वहाँ पे सीख के आए हैं और उसको प्रैक्टिस नहीं करते, what's the point of it? No, nothing, कोई फ़ायदा नहीं है। और बहुत सारे ऐसे lawyers हैं ना जिन्होंने LLM किया हुआ है, ना जिन्होंने बार एट लॉ किया हुआ है, ना जिन्होंने पी एच डी की हुई है, but yet they are very good lawyers. और अगर आप हिस्टोरिकली तारीख उठा के देखें तो आपके हिस्ट्री के अंदर जितने भी बड़े बड़े नाम हैं, वो एजाज बटालवी साहब हैं, I mean you just name it, जितने भी बड़े बड़े नाम थे तो उनमें से कोई भी फॉरेन क्वालिफाइड नहीं था, they were just local LLBs. हाँ, एक चीज़ बहुत है, क्योंकि मैंने ना तकरीबन 2013 से 2022 तक लॉ स्कूल्स में लाहौर का कोई ऐसा लॉ स्कूल छोड़ा नहीं है जहाँ मैंने ना पढ़ाया हो।
बदकिस्मती ये है कि एक वक्त तक ये एक हकीकत थी कि जिसने कुछ भी नहीं ना किया होता था उसको लॉ करवा देते थे, बट अब बहुत सारे ऐसे लॉ स्कूल्स के आने के बाद मार्केट बहुत कंपेटिटिव हो गई है। बहुत सारा बच्चा आपका बाहर से पढ़ के आ रहा है, बहुत कंपेटिटिव हो गई हुई है। सो उस अपनी रेलेवेंसी को रखने के लिए if you can afford it तो आपको बिल्कुल ज़रूर जाना चाहिए और इसको डिग्री को करना भी चाहिए और इसका फ़ायदा बिल्कुल होता है। अगर आप मेरे से पूछो आपको फ़ायदा हुआ तो आई मस्ट टेल यू कि येस, मुझे बहुत फ़ायदा हुआ। मैं ना जाता I would have not seen Professor Bobley. I mean I I really look up to that guy जिसने ही help me a lot in England और इवन अभी भी तो I take a lot of help from him. और उसके बाद क्या इसकी वजह से मुझे कुछ लॉ स्कूल्स में पढ़ाने का मौका मिला? येस, मुझे मेरे LLM की बेसिस के ऊपर पढ़ाने का मौका मिला। मेरी बात के अंदर कोई अगर थोड़ा बहुत वज़न होता है तो शायद उन कागज़ के टुकड़े जो मेरे नाम के साथ लगे हुए हैं उनकी वजह से भी होता है। और ये ये चीज़ें हैं, यानी वकालत के अंदर ही जिसे कहें ना कि आपको बैज ऑफ ऑनर्स इकट्ठे करते रहना चाहिए। सो बाहर से पढ़ना is a badge of honour. If you can afford it you should go for it.
Sir, ये बैज ऑफ ऑनर हासिल करने के बाद फीस भी बढ़ जाती?
<laughs> अब्राहम लिंकन ने कहा था ना कि my time and knowledge is stock in trade. तो यस, बढ़नी भी चाहिए। ज़्यादा फीस का होना इज़ नॉट प्रॉब्लम। यानी आपके सामने ऐसे ऐसे lawyers मौजूद हैं यानी जिनकी फीस मिलियंस के अंदर फीस है, मिलियंस, लेकिन उनकी पहचान उनकी फीस नहीं है, उनकी पहचान उनकी वकालत है। सो एक लॉयर की पहचान उसकी प्रैक्टिस, उसका प्रोफेशनलिज्म, उसकी ईमानदारी, उसकी ऑनेस्टी होना चाहिए। ये नहीं होनी चाहिए कि ये तो बड़ी फीस लेता है। बड़ी फीस लेने वाले आपको ज़िला कचहरी में भी मिल जाएंगे, सेशन court में भी मिल जाएंगे, हाई court, सुप्रीम court में मिल मिल जाएंगे। लेकिन जब प्रोफेशनलिज्म की बात आएगी, जब ऑनेस्टी की बात आएगी, जब प्रोफेशनल एथिक्स की बात आएगी, तो आपके सामने जस्ट हैंडफुल ऑफ नेम्स आपके सामने आएंगे। सलमान अकरम राजा, हामिद खान साहब हो गए, उसके बाद आजम नज़ीर तारड़ साहब हो गए, सलमान सफदर साहब हो गए। यानी ये बहुत हैंड पिक्ड लोग हैं और इनकी पहचान इनकी फीसें नहीं है, इनका काम है, इनकी इनका प्रोफेशनलिज्म है।
तो सर, जब हम Bar at Law की बात करते हैं तो उसमें एक फैक्टर प्यूपलेज का भी बहुत इंपॉर्टेंट देखा जाता है। अब जब हम Bar at Law करने जाते हैं और प्यूपलेज आपको नहीं मिलती, you can not practice in their state और उनकी अदालतों में आप जा नहीं सकते, तो एक स्किल सेट तो आपके पास आ गया। जिस तरह आपने कहा कि यहाँ पे भी हम आपकी गाइडेंस में सीख रहे हैं, बहुत सारे अच्छे वकला अपने एसोसिएट्स को सिखा रहे हैं, तो जब मैंने वहाँ पे जाके Bar at Law करना है, डिस्पाइट द फैक्ट कि मैं वहाँ पे प्रैक्टिस नहीं कर सकता, is it worth for money कि हम उतना जो पैसा उसके अंदर लगा रहे हैं?
अगेन आई वुड से, देखो बात सुनो, इल्म हासिल करने के लिए आपको कहीं पे भी जाना पड़े आपको जाना चाहिए, यानी ये तो एक you know it's a fundamental principle. आपने इल्म हासिल कर लिया, अगर आप वहां पे प्रैक्टिस नहीं कर सकते, yet you are allowed to practice here ना। So whatever you learn there practice here. So इस वजह से ये कहना कि मैं इस वजह से जाके डिग्री नहीं करूंगा या फॉरेन क्वालिफिकेशन नहीं करूंगा कि मुझे क्या फ़ायदा, उधर प्रैक्टिस तो मैंने करनी ही नहीं है, और लेकिन आपने यहाँ आके तो प्रैक्टिस करनी है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मैं अक्रॉस प्रोविंस, अक्रॉस डिस्ट्रिक्ट्स बहुत जगह पे जाके वकालत की और मजदूरों की तरह बहुत काम किया। ऑनेस्टली एक चीज़ मैं आपको बताऊं जो बिलखुसूस हमारे लाहौर के lawyers हैं, the moment they appear in any court except Lahore, I mean Faisalabad गए हैं, गुजरांवाला गए हैं, कराची गए हैं, इस्लामाबाद गए हैं, उनका अदालत में बोलने से ही पता चल जाता है कि ये लाहौर का लॉयर है। सो इसी तरह जब आप फॉरेन क्वालिफाइड होते हैं, आपकी लैंग्वेज, आपकी प्रेजेंटेशन, आपकी अपीयरेंस, आपकी, आपका जार्गन जो आप लीगल जार्गन यूज़ करते हैं, आपकी सोफिस्टिकेशन, आपके एथिक्स, आपके एटिकेट्स, ये रिफ्लेक्ट करते हैं कि ये हाईली एजुकेटेड इंसान है। सो सिंस ये तमाम you know badge of honours आपके पास होते हैं, तो आपकी बात में वज़न पैदा होता है और वकील का काम अपने आर्ग्यूमेंट में वज़न पैदा करना होता है। इसकी वजह से मैं ये कहता हूँ कि if you can afford it you must go it.
Sir एक लास्ट क्वेश्चन की तरफ मैं जाता चलूँगा कि what is the right time to go for it? Should we wait to earn enough money and then go for Bar at Law or LLM, or should we go right after our graduation और उसमें टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए?
अच्छा, मैं आपको ना अपना एक छोटी सी स्टोरी भी सुनाता हूँ और it's it might you know play some role for many people. I was not supposed to be a lawyer. I was supposed to be a doctor and I was all set for it. I came in this profession because of my father, and that's a long story, let's cut it that short. इस प्रोफेशन में आने के बाद you must realize that it's a very demanding profession. और मैं जिस बंदे के लिए इस प्रोफेशन में आया था, that was my father, his lordship Mister Justice Mian Mohammad Jahangir. मेरी बदकिस्मती ये हुई कि मुझे लाइसेंस मिलने के within six months he passed away, because I was in this profession because of him. और आप मेरी जितनी भी वीडियोस देखेंगे you must see his picture, और मेरी रिक्वेस्ट भी होगी सारे दुआ भी कर दिया करें उनकी मगफिरत के लिए। बट उसके बाद मैंने बड़ा हार्ड कोर किस्म की फौजदारी लिटिगेशन की, ट्रायल advocacy की, बहुत काम किया, और मुझे एक स्टेज पे आके ये लगा कि मैं थोड़ा सा इररेलेवेंट होता जा रहा हूँ, मैं रिडंडेंट होता जा रहा हूँ। I must update myself. Okay, fair enough. I applied, पहले साल अप्लाई किया, मेरी वाइफ का एडमिशन हो गया, लेकिन मेरा किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन नहीं हुआ। She went for it, वो चली गई University of Edinburgh, she started her degree. She helped me a lot in applying next year as well, I did. और अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने कोई ऐसी यूनिवर्सिटी नहीं छोड़ी कि जहाँ से मुझे ऑफर ना आई हो, be that may top universities from London to anywhere. But financials were the constraint because my wife was already there or we had to, you know, put the money into her degree as well. So I opted for a LLM course for a university which was not that high ranked, a mid mediocre university in terms of the financials. जाने के तकरीबन दो दिन बाद I asked my wife, चलो वापस चलें। कहती why? मैं कहा I don't understand anything. I, I can't understand ये क्या उधर हो रहा है। I mean, मैं तो गाइडें याद कर करके पेपर पास किए थे, मैं मुझे तो मेरे वालिद साहब ने एक लॉयर के पास एज एसोसिएट रखा था, मैं तो वकालत करता था और फाइनल के पेपर के दिनों में किताबें खोली, रट्टे मारे, पेपर दिए और पास कर लिए और ये वो सारा कुछ। ये मैं किन चक्करों में पड़ गया हूँ? मुझे बता रहे हैं सोक्रेटिक मेथड ऑफ टीचिंग, मुझे बता रहे हैं interactive question based discussions, proposition critical, I don't understand any. So she said कि जब पैसे पे ही कर दिए हैं तो फिर एक साल बाद ही ज़ाया करके जाना और ये वो। अच्छा, I was the earning hand, I was earning a good amount of money when I was practicing. So I thought कि ये तो बड़ा काम ख़राब हो गया। जो आपने सवाल किया था फ़ौरन जाना चाहिए या कुछ देर ठहर के जाना चाहिए, मेरा अपना मानना ये है कि आपको फ़ौरन जाना चाहिए। जब एक दफ़ा आपको कमाने की आदत पड़ जाए तो उस वक्त दोबारा पढ़ना मुश्किल हो जाता है। And I face that exactly the same thing. But खैर अल्हम्दुलिल्लाह, I was very fortunate enough कि मैं आई गॉट इट थ्रू और with all the credits and credentials I got afterwards. So इस वजह से आपको देखो, इल्म के लिए कोई एज नहीं है कि आपने इस एज में जाना है उस एज में जाना है। बट अगर आप मेरे से पूछो तो जब आप एक दफ़ा एक सिस्टम के अंदर आ जाओ, कमाने लग जाओ, तो उसके बाद एकेडमिक साइड पर दोबारा जाना becomes a very difficult thing. So I would really recommend कि अगर आप just after your L L M, L L B degree, if you go right after your L L B degree, वो ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप अपने यानी वो एज ग्रुप के लोगों के साथ compete कर रहे होते हैं और you learn a lot in comparison कि आप पाँच दस साल ठहर के जाओ। बट अगेन at the end of the day कि नॉलेज पे बैक ज़रूर करता है, लेकिन जाना चाहिए।
सर कुछ हमारे व्यूअर्स के लिए बता दीजिए कोई स्कॉलरशिप्स अगर अवेलेबल हों या कोई प्रोसीजर जो उनको अडॉप्ट करना चाहिए while opting for either LLM or Bar at Law.
अच्छा, मास्टर्स प्रोग्राम के लिए ना pakistan में दो किस्म के स्कॉलरशिप्स अवेलेबल होते हैं। एक शेवनिंग स्कॉलरशिप है जो कि ब्रिटिश गवर्नमेंट का है, and the other one is the Fulbright scholarship and that is for specifically for US. So अगर आपके पास फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स हैं, फाइनेंशियली आप अपने आप को सपोर्ट नहीं कर सकते, yet you want to pursue the higher studies, तो प्लीज़ फोकस करें शेवनिंग स्कॉलरशिप को और फुल ब्राइट स्कॉलरशिप को। दैट इज़ वेरी बेनिफिशियल कि वो तो बल्कि आपको स्टाइपेंड भी देते हैं, आपको खर्चा भी देते हैं, एयर फेयर भी देते हैं।